हलो फ्रेंज तो आज हम बनाने जा रहे हैं सोयावीन की बड़ी की सबजी ये मैंने गाउं में बनाई है ये बहुत ही टेस्टी बनती तो सबसे पहले मैंने सोयावीन की बड़ी को पानी में रग दिया था फूलने के लिए तो ये फूलने के बाद मैंने थोड़ी सी इनको फ यॉका धनिया हमारा पूरा अच्छे से भूनने वाला है इसके बाद हम डालेंगे तेज पते दनिया हमारा भून गया है अभी हम डाल देते हैं तेज पते यह मैंने चार से पास्ट तेज पते डाल दे हैं और यह मैंने सिल्वाट टेप पीसी थी हल्दी हल्दी हमने पीस के डाली है और यह मिर्ची भी है हल्दी मिर्च मसाले सारे मैंने पीस के डाले और धनिया प्याज लेसुन सारे इंगिडियन्स मैंने पीस के डाल दे हैं मैंने तो मसालों को हम अच्छे से फिराई कर लेते हैं यह देखिए मसालों में से और निकलने लगा है तो अभी हो गया मसाला तयार तो हम इसमें डालेंगे हम फिराई की हुई बड़ी थोड़ा सम पाने डालेंगे ताकि मसाला हमारा अच्छे से बुन जाए स्वाधन शार हम डालेंगे नमक यह बचा हुआ जो लगा हुआ है बरतर में मसाला वो भी हम डाल देते हैं कड़ाई में सारे मसाले मैंने सिलवट्टे पे पीस दिये हैं पीस के लगाए है एक दम देसी तरीके से सब्जी बनाई यह तो बहुत ही अच्छी लगती है फ्रेंज साफ लोग जरूर ट्राई करना इस तरह से बनाके हम गए थे गाउं में तो गाउं में गाउं से हमने यह वीडियो ल और अभी सब्जियों को हम डाल देते हैं कड़ाई में पड़ी और आलू को और सभी को मिक्स कर लेते हैं दोनों को आप इसमें यह देखिए बहुत ही टेस्टी लग रही है दिखने में तो हम डालेंगे नमक उसमें हमने नहीं डाला था क्योंकि आलू नहीं पड़े थे सब्जियां नहीं पड़ी थी तो आलू बड़ी की सब्जी बनने वाली है अभी हम इसमें डालेंगे ग्रेवी के अमसार पानी जितनी हमें ग्रेवी चाहिए तो आवस्टता अनुशार हम पानी को डाल देते हैं चावल के साथ खाना है या रोटी के साथ खाना है पानी मैंने लगा दिया है अभी हम इसको डख के बनने देते हैं 10 से 20 मिनट बाद हमारी सब्जी बनके तयार हो गई है सब्जी हमारी बनके तयार हो चुकी है तो ज़्याद से ज़्याद मेरी वीडियो को लाइक करें सस्क्राइब करें और कमेट करें